कि क्लेक्शनस है कि क्लेक्शनस में हम लोग क्या करते हैं देखें कि गाइचन क्या होता है यह सकेंड उप्शन है आपका कलेक्शन जब आप कोई भी जियार सेव करते हैं मेंबरी के उपर कोई भी जियार आप सेव करते हैं मेंबरी के उपर तो वो एक फाइल के अंदर जाकर सेव होता है ठीक है वो एक फाइल बनाना होता है में आप इसका कुछ भी नाम रख सकते हैं उसी file के अंदर सारे gr save होंगे ठीक है यानि collect करेगा collection होगा वो file एक gr का collection करके रखेगा clear है तो देखे जब आप collection पे click करेंगे तो इस तरह का screen आपको बन के आएगा किस तरह का screen बन के आएगा इस तरह का screen जो screen है आपको mobile पे दिख रहा है इस त्री डॉट पे हम लोग click करेंगे clear है जैसे ही आप इस त्री डॉट पे click करेंगे आपको दो चीज दिखेंगे new kml file और new gpx file ठीक है अब मतलब यह कहरा है कि जो आप gr का collection करेंगे gr का जो collection करेंगे जिस file में उस file का जो format है क्या होगा आप kml रखना चाहते है यह भी gpx रखना चाहते है ठीक तो हम लोग इस उपर वाले पे click करेंगे kml पे kml पे click करने से क्या फैदा आगा हो यह google earth का file format है और जितने भी gr हम kml में save करेंगे suppose that आपके computer यह laptop system में आपने google earth इंस्टॉल कर रखे है चल रहा है आप kml वाले gr पे सिर्फ simply आपको double click करना है क्या करना है दो बर click करना है automatic यह gr open हो जागा किस में google earth अगर आपने gpx format में save किया तो आपको change करना पड़ेगा सबसे पहले अगर आप google earth में देखना चाहते हैं तो अगर आप google earth में देखना चाहते हैं तो आपको change करना पड़ेगा इस file को change करना पड़ेगा क्या करना पड़ेगा इस gpx को किस में change करना पड़ेगा kml अब change होगा कैसे तो change करने के लिए एक software आता है gps इसका भी हम लोग कभी class ले लेंगे आपके लिए कि किसी भी ops plan को आप gps से कैसे आप google earth में देख सकते हैं google earth से gps में या फिर memory में या फिर works map में कैसे देख सकते हैं जब यह सारे चीज़े हम आपको बताएंगे तब वहाँ पर हम आपको बताएंगे gps bubble के बाराय में ठीक है तो हम लोग अभी फिरा kml पर क्लिक करते हैं जैसे हम लोग kml पर क्लिक करेंगे create करने के लिए option आता है create file यहाँ पर file का नाम दीजेगा हमने रंजन लिखा file का नाम क्या रिखा रंजन और जैसे इसको हमने save किया देखे अभी पहले क्या था कि यहाँ पर कुछ नहीं दिख रहा था अभी runjan.kml दिख रहा जैने एक file हमारा बन गया जहां पर हम सारे jr हमारे save होंगे runjan.kml file के अंदर ठीक है और इस kml file को हम direct double click करके अपने system पर जैसे open हों करेंगे वो google earth में क्या होगा google earth में open हो जाएगा और यहाँ पर हम उस file के अंदर जितने jr है चाहे 10 हो यह 20 हो यह 50 jr हो सारे हम इस screen पर देख सकते हैं ठीक है अब देखिए कुछ एक चीज है और यहाँ पर देखिए जो तीसरा है option waypoints का तीसरा option add manually यहाँ सी हम लोग jr feed करते हैं लेकिन जो हम लोग अभी collection के बारे में सीख रहे थे उसके बारे में और थोड़ा सा हम आपको बता देते हैं ठीक है कि collection वाले जो file है हमारे kml यह फिर gpx जिसमें भी आपने collection बारा file create किया है उसका काम कैसे करता है उसमें कैसे gr save करते है ठीक है तो आप add manually पे click किजेगा जैसे यह add manually पे click किजेगा एक बार insert किजेगे कि double dms है या नहीं यही होना चीए तभी आपका degree, minute, second और microsecond में location सही दिखाएगा ठीक है उसके बाद हम लोग क्या करेंगे यहाँ पर gr भरेंगे latitude और यहाँ पर longitude latitude और longitude भरने के बाद यह सबसे पहले आप क्या कर सकते हैं आप यहाँ पर insert कर लिजिए insert करने के बाद सिधा आप आजिए आप जो gr यहाँ पर भरेंगे जो save करेंगे उस किस फाइल में जाना चाहिए runjan.kml क्योंकि एक फाइल हमने बनाया इसलिए runjan.kml में जा रहा है अगर वहाँ पर तीन दोस्त हैं यह तीन नाम से फाइल create करना चाहते है kml, gpx, जिससे भी तो यहाँ पर आपको click करना पड़ेगा और सारे फाइल दिखने लगेंगे ठीक है जैसे हमने और दो फाइल बनाया था एक runjan नाम से हो गया एक ambush के नाम से हमने बनाया है और एक raid के नाम से बनाया अब जो हम यहाँ पर gr feed करेंगे ठीक है वो gr हमें जो collection है किस फाइल के अंदर वो gr हमको save करना है runjan के अंदर करना है, ambush के अंदर या raid के अंदर तो किसी एक को click कर लेंगे अभी runjan जैसे यहाँ पर दिखरा है select है अभी हम save कर देंगे तो runjan के अंदर जाएगा यहाँ पर gr भरने के बात clear है लेकिन हम मालने जाए हम ambush में करना चाहरे है ambush पर click कर लिए ambush का मालने जाए हमने कोई ambush का plan किया या ambush का हम gr भर रहे हैं वहाँ पर 10 gr हमने feed किया तो यहाँ जितने भी gr हम 200 gr feed करेंगे यहाँ पर gr हम भरेंगे latitude और longitude और यहाँ पर हम file select कर लेंगे save कहां करना है ambush हमने कर ले और यहाँ पर simply हम क्या करेंगे save कर देंगे ठीक है अब देखिए सबसे महत्पूल